ये खोबा येलियों स्रिष्टी काता, मेरा पीता बेन गाया ये खोबा ये खोबा येलियों स्रिष्टी काता, मेरा पीता बेन गाया अब तो में सानात रहूँ, अब तो में सानात रहूँ आज बी खोबा ये खोबा ये खोबा ये खोबा है बोना थिर चाण का आकुरी वज्डाम से मैं बात किया थो इसे लिखाए हम्Ne एक महायाजग है महायाजग का अर्थ के आए जुना नियम में लिखाए परमेशर का परजा के लिए परमेशर का बैचों के लिए उस जमाना में कोई बड़े एक महायाजग होते दा उस महायाजग का काम हर साल जैसे महा पाप का परिहार का बेली चड़ाने के लिए परमेशर के पास इस सारे प्रजा का एक प्रदिम्धी बनके उन्हों ने जाने वाला था और उस महायाज़ा का काम परमेशर और इंसान का बीश में एक मद्यस्ति एक बीच्वाई का काम करते दा हाललूिया परमेशर के और परमेशर और इंसान का भीश में एक मीडियेटर एक मत्यस्ती का काम करते था कौन हललुया ये जो महायाजग अंग्रेशी में हाइप प्रीस्ट कहते और इब्राइनियम चार का अक्री वजनों में हम पड़ा हमें अपने लिए एक महायाजग है अर्थ क्या है अपना सारा संगड बदाने के लिए अपना मुसीबत का समय में हमें बाग के शरन लेने के लिए हमें एक जगाए एक स्तान है कोई भी तरह का संगड हो कोई भी तरह का मुसीबत हो उस समय में शरनागत होने के लिए हमें एक जगा है एक महाया जग है और उस भाग में इसे लिखाए और अपना महाया जग अपना जैसे ही दुखों को हाललिय सामना किया विकती है अपना जैसे ही परीशावों को सामना किया विकती है इसलिए अपने हालल दुखों में सगभागी होने के लिए हमें मदद करने के लिए अपना दुखों में हमें तशली देने के लिए हमें साथ देने के लिए ओ सामर्शा लिए ओ परियापते आज रात को मैं वापस बोलना चाहता हूं अपना महायाजग ईशू अपना मद्दिस्ती ईशू हम जैसे दुनिया में दुखो सूखो सामना कर रहे वैसे उन्होंने भी इस दर्टी में सामना की आए अपना जैसे उन्होंने परिशाओं को सामना की आए जो संकट, जो मुसीबतों, जो परिशा आज अपना जिन्दी के विरूति में आ रहे वैसे सब कुछ उन्होंने भी जिंदगे में सही लिया आए इसलिए हमें साथ देने के लिए वो परियाब दे हललुया अई सुबह मैंने कहा अपना महायाजग ईशू अपना परमेशर ईशू अपना दुखों सुनके हललुया वो सारे दुखों को वो सारे संकट को समझने वाला परमेशर अपना समसियों को समझने का थाकत उनके पास है क्यों? क्योंकि उन्होंने दर्थी में अपना जैसे जिया हललुया इस दर्थी में कभी उनको भूका बैटना पड़ा हलो तो भूका मतलब क्या है कौन जादे इस दर्थी में कोई दो जन इशु को जाके पूचा इशु हूँ आपका हाम रहते इशु ने क्या कहा मलबे? लॉमडियों को रहने के लिए जगा होते और चिडियों को आकाश है हललुया ऐसे हर जनवर को रहने के जगा है रहने के लिए उनको जगा नहीं दा हललुया आपको जान दे इशु का बार मैं क्या कहाए? जब दर्थी में उन्होंने जनम लिया उनको जैसे पहले दिन फरस्ट डे जिस दिन उसका जनम हो गया उसका पुवित्र आवदार दर्थी में हो गया उस दिन उनको रहने के लिए कुट का एक घर नहीं दा किराय में लिया हुआ एक जगा में एक सराय घर का गोशाला में उनको रखना पड़ा एक सराय घर का गोशाला में उसको रखना पड़ा कुट का जगा पहले के दिन से ये शुकर नहीं दा हललुया जैसे वो बड़ाव हो गया उनको वास करने के लिए रहने के लिए जगा नहीं दा हललुया और उनका चेलो के साथ में जैसे जरुसिलेम जा रहे दा उनको सवार करने के लिए कुद का एक वाहन नहीं दा हललुया इसलिए एक दिन के लिए एक गड़े का बेचड़े को लेके आया हललुया एक दिन के लेके आया हललुया जैसे जर्शले में पहुंचा उनको और उनको चेलों को साथ में फस्त का जो पर्व मनाने के लिए एक जगा नही दा उसके लिए भी कोई दूसरे किसी का एक जगाँ उन्होंने क्या किया कुछ समय के लिए ले लिया हललुया उसके बात में हललुया उन्होंने हललुया क्रूस में चड़ाया गया था हललुया और मुर्तिय के बात में उनको रेकने के लिए उनको गाटने के लिए कुट का एक घबरस्तान उसको नहीदा फुर क्या हो गिया आनिमतिवासी योसफ का घबरस्तान में उसको रखा हलो ईश्य को कुट का जगा जरम से नहीदा मृत्यू तक कुट का कुछ उनको नहीदा हललुया धनिवा देते मैं प्रोजी को ईश्य को जानते आपका समस्या जब आप बोलेगा प्रोजी मुझे रहने के लिए जगा नहीए हललुया मुझे इस बड़े शगर में इसे तकलिफ हो हुरे ईश्य कभी बोलेगा नहीं उसका मतलब क्या मुझे को समझ में आया नहीं इश्य को बोलेगा बेटा बेटी हललुया मुझे समझते तरह समस्या क्योंकि इस दर्थी में में जब धा मेरा हालात भी यही था हललुया काफी बार निंदिद हुआ काफी बार निंदिद हुआ मार खाया उन्होंने उन्होंने खोड़ा खाया सो दर्द का इसलिए दर्द का मतलब क्या है कौन जान दे आउन उनका प्रियम इत्रोम उनका चेलो उस दिन उनको चोटके भागा करके लिखाए जिस दिन ईश को पगड़ा गया था उस दिन उनका चेलोम सब उनको चोटके क्या किया भागा, कोई भी उनका साथ में नहीं दा इसलिए उनको जनते, दुनिया इंकार करने का वेतना उसका दुख क्या है, किसको जनते? ईश्यू को जनते जब लोग आपको हललुय त्यागेगा जब प्रिय मित्रों आपको चोटके चला जाएगा जब लिष्टधारों आपको दूर रखेगा उसका दर्द क्या है, किसको जनते? ईश्यू बोले का बेटा, मेरा साथ में भी यही हुआ दा मेरा साथ में भी यही हुआ दा मेरा प्रिय मित्र, जों यकी ताली से खाना खाते दा उन्होंने मुझे दुखा दिया हाललुया, जो मुझे को बोला मुर्द्यू तक में तरह साथ में रहेगा उसी मित्र मुझे इंकार करके बात किया हाललुया, तो आपको दुनिया इंकार करेगा आपको दुनिया दुका देगा जो आकरी स्वास तक आपका साथ में रहेगा करके जो शबत काके आपका साथ में जीने के लिए तैयार हो गया शायद पती पत्नी ना तो बच्चों सभी लग चोटके जाएगा ईशु ने क्या कहाएगा मल में बैटा तेरा दुख मुझे जानते मेरा साथ में भी यही हुआ दा कितना लोगों को समझ में आरे आर्थिक समझ यह क्या है करके ईशु को कोई सिखाने का जरूरत नहीं है क्योंकि वच्चन में लिखाएगे उन्होंने एक गरीब परिवार में एक कार्पंडर एक सुतार का घर में उसका जनम हो गया दा अर्वचन में क्या लिखाएगे उसको टैक्स बरने के लिए उनके हाथ में पैसा नहीं दा चुंगी चुंगी बरने के लिए उसके हाथ में पैसा नहीं दा जैसे चुंगी लेने के लिए लोग आया पुत्रूस ने जाके ईशू से कहा दोगो आप भी चुंगी बरने का समय हो गया है टंबल टैक्स पात में पैसा नहीं दा तो अर्थिक समस्य क्या है करके ईशू को कोई सिकाने का ज़िल्लत नहीं है मैं आज रात को आप से कहना चाहता हूँ आप जिस विश्यों को सामना कर रहे ईशू उस समस्य को अच्छे रिदी में समझने वाला ही क्यों? क्योंकि आप जिस देशा से आज गुजर रहे ईशू दोजार साल पहले उन सारे परिशवों को सामना किया दा इसलिए दुख ही मतो जाओ इबराइन यूम चार का आखरी वज़न में क्या लिखाए? इसलिए सही समय में मदद के लिए उचित समय में मदद के लिए हियाओ बांके उसके पास जाओ क्या लिखाए? क्या लिखाए? इसलिए इसलिए आओ एक मिनित बुला रहे आपको इसलिए आओ, कौन बुला रहे यह जो लेखक, इस जो पत्री लिखका लेखक बोल रहे आओ, मतलब मैं जा रहा हूँ, कहां जा रहा हूँ इस्वी के पास जा रहा हूँ उदर मुझे तसली मिलने वाला है उदर मुझे स्वांधना मिलने वाला है उदर मुझे मेरा विश्यों का जबाब मिलने वाला है इसलिए मैं जा रहा हूँ आप भी मेरा साथ में आ जाओ आज रत को मेरा वज़न सुनने वाला हर वक्तियों के प्रोवकात में बोल रहे देखो मैं आपको भी बुला रहे मैं आगे जा रहे मैं इश्यों के पास जाके आश्यों पाया है आप भी आजाओ अगर आप आने के लिए तायर है तो जैसे मैंने आश्यों ही दो गिया जैसा मेरा जिंदगी में चुटकारा मिला जैसे इदर काफी लोग जो बैठा है उनका गवाई और कदार आपने सुना वही से ही आपका जिंदगी में भी एक आश्यों जरू प्रकड़ोने वाला है इसलिए खम लट उस गो तो टू टॉट अफ ग्रैस आईए हम अनिंगरे के सुभासन का निकट जाएगा इसलिए आओ पढ़िए कहा जाएगा अनिंगरे के सुभासन का निकट हम जाएगा उस सुभासन का उस सुभासन का नामी क्या है मलवे अनिंगरे का सुभासन उस सुभासन को दिया हूँ नाम अब अलग अलग तरह का सुभासन देखा होगा राजा जो बेटरे सुभासन उस राजा का परदाप का हिसाब से होते हैं सही है ना राजा जो बैटर सिम्हासन राजा का परदाप का हिसाब से होते पहले कि कुछ राजा वह बैठा हुआ हललुया सिम्हासन में जो हाथ रखने वाला पाम रस्ट होते हैं उसमें दो सिम्हु का सिर हललुया जैसे बना के रखते था. यसलिए उस कुर्षी को सिम्हासन बुलाते था. क्या बुलाते था? वही कारेंट से उसको क्या नाम मिला? सिम्हासन. राजा एकदम प्रदाब के साथ में उस सिम्हासन में बेठाई. देखने वाला लोग क्या बोलेगा? दो सिंह को अपड़ उन्हें हाथ रखाए। हाललुय। राजा को देखें लोग डर जाएगा। गयुद गूर जाएगा राजा करो जंडा बत्करेगा। लेकन इधर अपना राजा के बारे में कहाए। तुम डरके आव़ो करके कहा नही पूर्षा... तुम डर डर के राजा के पास आवो गुटना हाललुया काप के आवो करके लिखा नहीं मगर हिया उपान के हिया उपान के कैसे हिया उपान के किस तरह का सुम्हासन अनिंग्रह का सुम्हासन इसका आर्थ क्या है मालुबे उस सुम्हासन से आपको अनिंग्रह मिलने वाला है उस सुम्हासन से आपको कुरपा दृष्टी से उनका धया दृष्टी से तरस खाकर आपके उपर उनका दृष्टी गरने वाला है That is the throne of Christ दुनिया का राजाव का सुम्हासन के पास लोग जाते वह इस डर के नहीं इस अनिंग्रह का सुम्हासन के पास कैसे आवो आज इस इतना लोग मेरा वजन सुने आपको मैं बोलना चाहता हूं ही आप बांक के आवो डरना नहीं इस चुके पास जाने के लिए किसी को डरने का जरूरत ओ हललालुईया क्यों डरने का जरूरत नहीं है क्योंकि वजन में लिखाए उन्होंने अपने जैसे ही कष्ट उठाया परीशावों को सामना किया इस लिए आपका मेरा दुख को वो समझ सकते हैं वो समझने वाला पर हमेशर है हलाए आपका दुख सुनके वो कभी गुसा करेंगा नहीं आपका दुख सुनके आप जब परीशा से गुजर रहे आपका प्रभू बोलेगा नहीं तो कमजोर है इसलिए सब कुछ हो रहे आपका समस्या सुनके आपको उपर हजी मजा करने वाला परमेशर नहीं अपना परमेशर नगर वजन में क्या लिखाए माले जो दुख्यों का साथ में रोने वाला परमेशर जिनों दुख्ये उसके साथ में उसके साथ में इसलिए हम गाना में गाते है जब मैं गिरूँँगा वो क्या करेगा है वो दौट के आऊँगा हाललुया जब मैं गिरूँगा वो दौट के आने वाला है हाललुया मुझे उठाने वाला है जब आपका आंग खौम आसू से बढ़ेगा उनका आंग खौम भी आसू से बढ़ने वाला है आपको क्या विश्वास कर पाऊगा अज सुबह मैंने कहा लासर का घबरस्तान में ईश्व खड़ा हो के रोया ईश्व क्यों रोया ईश्व ये बोलके रोया नहीं मेलेट हो गिया गलती हो गिया अगर पहले आते तो कुछ होने वाला था अभी मैं कमजोर है अभी मैं कुछ करना ही पाऊँगा ये बोल के रोया नहीं मगर ईशू ने उनका दुख दे के रोया दुखी लोगों का दुख दे के साथ में रोने वाला परमेशर हललुया वो रोक के चला जाने वाला नहीं मगर क्या करने वाला है आपका जिंदगी में एक विस्राम देने वाला है विश्राम देने वाला है? He will give you rest, hallelujah, एक विश्राम देने वाला है, मैं सुबह कहा, इबराइनियां फॉर्थ चाप्टर पूरा विश्राम का बारा मैं बदाया है, चाप्टर है, क्या बदाया है? विश्राम, परमेशर देने वाला विश्राम, आज सुबह और भी एक मेरे पास आवो, इबराइनियां चार में हम पड़ा, आवो, हम जाएगा, कहां जाएगा, कहां जाएगा, कहां जाएगा, उस अन्यंकरे का सिंवासन का निकट ही आओ बांद के जाएगा, इस ने कुद अभी क्या कर रहे, बुला रहे, आवो, कहां आने के लिए बुला रह मैं तुम्हें विसराम देने वालाए मैं तरह आसों पोशने वालाए मैं तरह समस्या को दूर करने वालाए हाथ उठाके, एक अच्चा ले लिया, बोलिये おपने परेमेशर, विसराम देने वाला परेमेशर Our God is a God, who is ready to give you rest विसराम देने वाला परेमेशर I will give you rest मैं आपको क्या करेगा विस्टराम देदेगा हम सब को क्या चाहिए विस्टराम चाहिए शरीर में विस्टराम चाहिए मन में विस्टराम चाहिए मैं सुब एक्स्प्लेंट किया सर्फ शरीर में नहीं है मन में भी विस्टराम चाहिए मन में भी दोड़ा क्या बोलते है शांदी है नभो करना चाहते है वजन क्या कहा है मालूबे हललूया में तुम्हें विश्राम दोगा तरह शरीर में विश्राम दोगा तरह मन में में विश्राम दोगा अलग अलग तरह का विश्राम हललूया परमेश्र के वज़र के शुरुवात से हम पड़ पाऊगा तो कि एक वायद आए I will give you rest हललुया उल्पत्निक के पुस्टक में शुरुवात में ही हम देख पाऊगा परमेश्र छे दिन में इंसान को बनाये चटवा दिन में इंसान को बनाया और साथ वा दिन क्या किया आराम किया विस्राम का दिन रखा साथ दिन में एक दिन परमेश्र के विस्राम का दिन रखा क्योंकि हललुया इनसान को क्या चाहिए रश चाहिए प्रभू ने हमें साथ दिन काम करने के लिए बुलाया नहीं प्रभू ने हमें छे दिन काम करने के बुलाया अगर साथ दिन काम करेगा तो क्या होने वाला है उस गारी जादा आगे जाने वाला मैं आपको सुबह भी कहके दिया था कोई भी तर का मेशिन हो उसको भी हम चौबीस गंडा चलाएगा तो गरम होने वाला है सही है ना फिर कुछ गंडा आपको बंद रखना पड़ेगा तो अगर तंडा होने के लिए अगर एक मेशिन भी कंडिनियोस उतने काम नहीं कर सकते तो कुछ बड़े-बड़े कार खानाओं में हललुया मेशिन चालू करेगा तो बंद नहीं कर पाऊगा क्योंकि उस मशीन चालू होने के लिए घंडो म लगते है् बड़ा बड़ा मिश्टन employ से हो मशीन भी क्या करते है मालवे हो मशीन भी कुछ महीने बात में उसका श्यडाउन का काम करेगा बैंद करके पूरा रिप्यारिंग करेगा पूरा मरामत करेगा कभी चे महीने चालू रहेगा चे महीने के बाद में उसका हाललुया बतले में आल्टरनेट मशीने काम पूरा उसको उपर देखे फुर इसको शट डाउन करेगा मैं बोलना चाहता हूं हाललुया इंसान को चे महीने काम करने के लिए दिया नहीं छे दिन काम करके सातवा दिन रस्त लेने के लिए दिया है हर वक्त क्योंग क्या चाहिए विस्राम चाहिए रस्त चाहिए परमेश्र का वचन में बोल रहो अगर आपने ऐसा रस्त नहीं लेने वाला वक्ति है तो आपका शरीर में उसका अज़र होने वाला है आपका मानसिक रूप में उसका हाजर होने वाला है रस्ती इंपोर्टेड हाललुया विस्राम एक प्रमेशर का बच्चा के लिए जरूरी है इसलिए ईश्यू ने उनका चेलों बहुत महनत करते दा उनको खाना खाने के लिए भी समय नहीं दा इश्यू के छेलों को उतना महनत करते दा इसलिए ईश्यू ने एक दिन जपर दस्ती करके उनको रस्ट लेने के लिए बेजा बोला जाके क्या करो आराम ले लो सेवगाई भी हो हमें क्या चाहिए आराम चाहिए रस्ट चाहिए हाथ उड़ा के धनिवाद देजिए हललुया सिर्फ शरीर में नहीं अपने काफी मंठली में हमें रस्ट मंगते हललुया हललुया परमेशन का वज़न में कुछ वज़नों जल्दी हम पटने के लिए जा रहो हूँ एकसारस चाप्टर फाइव वर्ट्स फाइव नर्गमन का पुष्टक पांच का पांच में क्या लिखाए मालुबे हिदी में शायद क्लियर ना होगा लेकिन अंग्रेशी में उस वज़न पढ़ेगा तो उधर लिखाए हललुया इस प्रजा को तुम क्या कर रहे आराम करने के लिए दे रहे अभी कौन कह रहे फुरवो फुरवो किसका प्रतिल्यू पे किसका प्रतिल्यू पे सैतान का अभी सैतान अभी हम फुरवो का चिका में क्या बोलेगा फुरवो ना तो सैतान ने कहा क्या कहाँ सुनो इस देश में ये लोग बहुत हो गिया है तुम उनको देखो तुम उनको विस्राम दिलाना चाहते आपको कहानी जान दे इस्रेल का लोग गुलाम था उस देश में दिन रात महनत करते था सेटान आपका आराम को चुरा लेगा सेटान आपका शांदी को चुरा लेगा वजन में स्पस्टरीदी में लिखाए खात करने के लिए नश्ट करने के लिए और चोरी करने के लिए को ना रहे चोर ना तो सेटान आ रहे सेटान को चोर बुलाया है आपका जिन्दगी को नश्ट करने के लिए आपका भविश को आपका आशिशों को चोरी करने के लिए आपका परिवार को बरबात करने के लिए आपका भविश को सतिनाश करने के लिए कौन आया अभी फरवो बोल रहे तुम क्या चाहते मुसा तुम इनको क्या विश्राम देना चाहते मुस्हा किस काम के ली आया हलो प्रभू ने बोला मेना प्रजाका रोना में सुना उन का दुख में देखा پरमेशड बोला इस गुलाम लोगों का जो फरवो का गुलाम बन के दिन रात मैहनत कर रहे इस का दुख में ने सुनाए ये सुनके प्रूम ने क्या किया एक वक्ति को चुडाने के लिए बेजा इनको चुटकारा देने के लिए इनको इस गुलाम इससे बाहर लाने के लिए प्रूम ने किसको बेजा मुसा को बेजा जैसे मुसा आके उनका काम शुरू किया इन लोगों को आजादी, इन लोगों को सुदंद्र करने के लिए कोसिस किया इश्यों ने भी कहा, मैं तुम्हे, मैं तुम्हें सुदंद्र करेगा तुम जिस विश्यों में गुलाम है, जिस सेटानिक सामर्तों का गुलाम है जिस बीमारी के गुलाम है जिस भाय के गुलाम है I will set you free मैं तुम्हें आसाथ करेगा ईश्यू ने भी वही बोला जैसे मुसा ने इनको सुदंद्र करने के लिए आया फरो क्या बोल रहे है महलुबे क्या तुम चाहते सेटन क्या पूछ रहे है महलुबे क्या तुम चाहते इनको सुदंद्र करना चाहते इनको विश्राम देना चाहते वज़े मैं क्या लिखाए परमेशन आपको विश्राम देना चाहते है God want to give you rest and सेटन want to keep you busy Hallelujah सेटन आपको busy रखना चाहते सेटन आपको उनका जुवा का नीचे हमेशन रखना चाहते ऐसे गलती एक परमेशन का बचा करना नहीं फरवो क्या बोला फरवो बोला तुम्हे नींद में देने वाला नहीं तुम्हे सोने नहीं देने वाला है तुम्हें में हमेशा मेरा जुबा का नीचे रखेगा तुम्हें कभी में भी इस्राम देने वाला नहीं है तुम हमेशा दुख भड़ा हुआ रोटी खाने वाला है ये फरवो का प्लाने ये सैतान का प्लाने लेकिन मुशा ने कहा मैं इस प्रजा को चुडाने के लिए आया आजे रात को ईशु ने क्यों माया मलूबे वाजर कहते सैतान का कामों को खोलने के लिए ईशु ने आया आपको उपर सैतान रखा उस जुबा को तोटने के लिए उस पम्थनों को खोलने के लिए उस जांची उरों को तूटने के लिए कौन आया? ईशु आया ईशु आपको सच मुझ में सुदंद्र करना चाहता हूं Jesus wants to set you free ईशु आपको सच मुझ में सुदंद्र करना चाहता हूं आज रात को ईशु काथ में समभ पर्ण करो सेतना और भी अपको गुलाम में ना के रखना चाहता है लेकिन आज रात को पवीतर रात में आपको ही बोल रहे है चिंदा मत करो आपका दुखों, आपका आशु आपका रोना परमेशर सुनाए आपका मुसीबत परोग देखा है आपको चुडाने के लिए उन्होंने आज रात को इदर उत्राया है राइट नहीं इस प्रसंट ही है उन्होंने इदर हजी रहे आपको चुडाने के लिए एशु आपना बीश में बस्ते दे आजीस वजन सुनने के समय में कुछ लग बोलो I'm going to get rushed maybe in my personal life in my family life in some areas God is going to give me rest oh hallelujah मैं बहुत सफर कर रहे दा मैं बहुत दूखुडा रहे दा मैं इश्य के पास आया आवो करकर जब उन्होंने बुलाया परमेशर का दास बोले ठीक हम जायेगा पहुंचा इसलिए ये वर्ष में मेरा जिंदगी में आराम होने वाला है मैं बोलना चाहता हूँ ये वर्ष आपके लिए आने वाला दिनों में let it be a time of आराम hallelujah आराम इन दो संसर शांदी मिलने वाला कुछ जुआ तोटने वाला कुछ बंधना खोलके आप सोदंद्र होने वाला जो गुलामी आपको उपड़े कभी भी आपको शांदी नहीं देगा बोलके हमेशा आपका जिंदगी में गड़बट ड़ने वाला हमेशा सिर्दर्द का hallelujah महाल आपका परिवार में आपका विश्यों में खड़ा करने वाला सिर्दानिक फर्वोग का शक्ती को हटा कर फर्वोग का गुलामी से सिर्दान का गुलामी से प्रफु मंगते आपको एक आराम दे ना मंगते ईश्यों ने बोला जो बोज बड़ावा लोग मेरे पास आओ मैं तुम्हें आराम देगा hallelujah तेरा भोज को में कम करने वाला है तुम अपना आप कोसिस करेगा तो एक फूट भी आगे बटने वाला नहीं है लेकिन में तरह संग में रहेगा तेरा भोज को तेरा कंदे से मेरा कंदे में उतरा के रखो इश्यों ने क्या वाइदा दिया इसे ने बोला तेरा भोज मेरा उपर डाल दो मैं तेरे लिए चिंदा करने वाला है ऐसे बोला दूसरा कोई भी है नहीं है मेरा प्यारा जिसो इसलिए मैंने कहा उनका अनिंग रहा का सुम्हासन का निकड़ आएगा तो आप खाली हाथ से जाने वाला नहीं है आराम पाके, विश्राम पाके, आशिष पाके आप आपस लाउटने वाला है तालियां बजाकर प्रवका दनीवाद दीजिए I will give you rest I will give you rest ईश्व आपको आराम देने वाला है Hallelujah पर गया बल आर बेदी में कल गया दिल में शांती भर गया अब तो मैं आजाद हूँ अब तो मैं आजाद हूँ